हेलो एफ्रीवान वेल्कम बैक टू माइ यूट्यूब चैनल गाइस आज हम डेली पुलिस की सीरीज में ही टॉपिक पढ़ेंगे यह भी फिजिक्स का ही टॉपिक है और अभी तक अगर आप इस वीडियो को फर्स टाइम देख रहे हैं तो लेट मी टेल यू इससे पहले मैं का का इसन विडियों खर्जाइश लिशिख की बहुत शारी वीडियो्स रिकॉर्ड कर चुकी हूं जिसमें मैं शय़र्ट टाइम και कम से कम वीडियों में रिकॉर्ड करकर एक रहा रही हो एक बार सारे कंसेप्स के रिवीजन हो जाये उसके बात में मैं आपको इसके प्रिवेस एर के कुछ ग्वेस्टन भी दे दूंगी जो एससी में बहुत बार रिपीट हुए है जिससे कि आपको अपनी प्रेपरेशन में बहुत जादा हेल्प मिलेगी So, आज का हमारा topic है heat Heat means आप सबको पता है heat word जो है वो गर्मी से relate करता है Means कि जब temperature बहुत जादा बढ़ जाता है So, heat क्या है? एक form of energy है जो कि responsible होती है for change in thermal condition of the body जो हमारी body की thermal condition होती है आप सबको पता है कि हम लोग warm blooded है और उस situation में जैसे जैसे हमारी body का temperature rise होता है Means कि body में heat बढ़ती है तो जो temperature है या जो हमारी body की thermal condition है उसमें variations आती है As I told you कि आपको कभी भी definitions नहीं पूछी जाएंगी आप से पूछा जा सकता है तो SI unit वो किस type की quantity है उससे based कोई applications आप से पूछी जाती है So पहला question ये बनता है कि जो heat है उसकी SI unit क्या है So heat की SI unit होती है guys joules जैसे यहाँ पे इससे पहले वाले part में मैंने आपको pascal slow में बढ़ाया था कि जो pressure है उसकी unit होती है pascal अब यहाँ पे देखे जैसे आपको एक side physical quantities दे दी जाएं यहाँ पे like physical quantities दे दी जाएं और यहाँ पे इनकी SI unit दे दी जाएं और फिर आपको ना match करना पड़ता है answers को कि जो units है physical quantities हैं उनकी इधर में से कौनसी unit है तो ऐसे questions usually आपके exam में देखने को मिलते हैं तो ऐसे ही आपसे heat से भी related question पूछा जा सकता है कि जो heat है उसकी SI unit क्या है so answer होगा आपका joules next है हमारे pass में temperature means की तापमान एक ऐसी quantity है जो express करता है degree of hotness और coldness of the body यह कम भी हो सकता है तो जब कम होता है तो coldness को major किया जाता है और जब सादा होता है तो hotness को major किया जाता है जैसे कि winter के time में जो temperature है वो कम हो जाता है तो ठंड बढ़ जाती है और summers में जब temperature बढ़ जाता है तो गर्मी हमें जादा लगने लग जाती है I know मैंने यह बहुत ही बेसिक सी लाइन बोली है आप मैंसे 90% लोगों को यह चीज पता होगी लेकिन अगर जिनको नहीं पता तो उनके लिए यह चीज इंपॉर्टेंट है कि जब टेंपरेचर बढ़ता है तो गर्मी जो है वो बढ़ जाती है और जैसे जैसे टेंपरेचर कम को बॉड़ी की मापने के काम आता है इसके लिए किसे इंस्ट्रूमेंट की जरूरत होगी आप पूछा यह चाता है कि कौन सा जो डिवाइस है जो टेंपरेचर मेजर करने के लिए काम में लाया जाता है सो आंसर है आपका थर्मो मीटर अब गाइस एक चीज देखिए ऐसे आपके बहुत अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट्स भी पूछे जाते हैं जिसका आपको जादा आइडिया नहीं होता और यह चीज आपकी प्रैक्टिस से ही सॉल्व होने वाली है इसके अलावा जब हमारा फिजिक्स की सीरीज का लास्ट पार्ट होगा उसमें मैं आप जो इंस्ट्रूमेंट्स जो मोस्ली एससी में रिपीट हुए हैं वह मैं आपको लिस्ट प्रिवाइड कर दूगी यहां पर यह क्वेशन होता है कि टेमपरेचर को मेजर करने के लिए हम एक डिवाइस का यूस करते हैं वह तर्मोमीटर है अब देखे टेमपरेचर मेजर क यूस करे जाते हैं जिसको हम अपनी लाइफ में यूस करते हैं जैसे एक होता हमारा सेल्सियस केल यह आप सबने देखा होगा जैसे जो न्यूस पेपर में या फिर आप अपने फोन में जब टेमपरेचर देखते हैं कि आज कितना टेमपरेचर है गर्मी है तो कितनी जाद स्केल यह आपने कहा देखा होगा जहां पे आप अपना जैसे आपका बॉडी टेंपरेचर बढ़ जाता है जिसको हम फीवर होने की कंडिशन कहते हैं तो वो जब आप अपना फीवर चेक करवाते हैं डॉक्टर के पास में जाके यह चीजे जो होती है यह हमारी फैरनाइट म लेकिन यहां पे आपको मैंने इंग्जामपल इसले दिया कि आप थोड़ा सा चीजों को रिलेट कर पाएं कि किसमें इसका यूज किया जाता है जैसे यहां पे मैंने आपको बता दिया कि जो डिगरी सेल्सेस है फैरनाइट स्केल है इनको कैसे सिंबल भी और इमका यूज इसके अलावा नेक्स्ट आता है हमारे पास में कैल्विन स्केल जिसको के से रिप्रेजेंट किया जाता है और इसका जो यूज है यह टेंपरेचर स्केल जो होता है जहां पे जीरो रिफ्लेक्शन होता है मेंस की थर्मल अनरजी जो है वो completely absence हो completely खतम हो वहां पे इसका यू जो होता है जो हीटिंग से रिलेटिड होता है टेंपरेचर से रिलेटिड चीजे हम उसमें पढ़ते हैं नेक्स्ट हमारे पास में आता है रिमर स्केल जो रिमर स्केल है इसको आर से डिनोट किया जाता है और यह भी स्केल जो है यह भी एक टेंपरेचर मेजर करने के लिए यूस किया जाता है इसके बाद में देखे next आता है हमारे पास में जो रिमर स्केल है इसका यूस आपको पता होना चाहिए कि जो मिल्क का जो टेंपरेचर है चीज प्रडक्शन जब करी जाती है तो उस टाइम पे दूद का टेंपरेचर मापने के लिए हम इसकेल का यूस करते है यहाँ पे इनकी कुछ कन्वर्जन यूनित से रखे है जो आप एक बार पढ़ लीजेगा next point यह important है जो normal temperature होता है human body का Fahrenheit में जो हम major करवाते हैं जैसे 100 है 101 किसी को temperature होता है तो वो Fahrenheit में major किया जाता है normal human body temperature इतना होना चाहिए 98.6 degree Fahrenheit और degree Celsius की बात करें तो यह होना चाहिए 37 degree Celsius यह question भी बहुत बार repeat हुआ है कि आपको normal temperature पता होना चाहिए इसके अलावा कुछ आपको normal quantities पता होनी चाहिए like हमारी body में human body में blood कितना है कितने लीटर पाया जाता है हमारा जो brain उसका weight कितना होता है water की presence कितने लीटर होती है so ऐसे type के common questions है जो की बहुत बार यह repeat होते है और हम इनकी practice में नहीं रहते हमें लगता है यह चीज़े नहीं पूछी जाहेंगी इस वज़े से यह questions गलत हो जाते है next यहाँ पर देखे हमारे पास कुछ methods आते है जैसे एक method आता है आपका conduction यह जो method होता है this mode of transmission of heat means की heat transmission करने का method होता है conduction अब इसके बार में देखे इसमें आपको ना definition पूछी जा सकती है कि जहाँ पर आप जो atoms हैं, molecules हैं उनमें collision हो रहा है collision का मतलब होता है आपस में टकराना तो conduction का है एक process होता है जिसकी help से जो heat energy है वो transmit होती है जो collision होता है neighboring atoms और molecule में जैसे मान लीजे यह एक burner है sorry, यह container है इसके नीचे burner है flame on है और यहाँ पे आपने पानी डाला हुआ है आप देखेंगे आपको separately दिखने लग जाएंगे और वो आपस में टकराने लग जाते है तो ऐसे example से आप ध्यान रख सकते हैं कि यहाँ पे collision हुआ और इसमें जो heat energy है वो transfer हो गई means कि जो बाकी के जो atoms और molecules हैं उनके अंदर heat energy का transfer हो जाता है तो यही चीज़ हम conduction में पढ़ते हैं आई होब आपको यह heat वाला concept समझ में आगया होगा इसके बाद में देखे next है mode of transfer of heat from one part of medium to another part of actual moment of heat particle of medium is called convection यहाँ पे तीन methods हैं जो आपके science में पूछे जाते हैं इनकी ना applications आपसे जादा तर पूछी जाती हैं कि यह क्या होते हैं सबसे पहला देखे एक method होता है हमारा conduction जो मैंने अब पीछे आपको बताया एक होता है guys convection और एक चीज़ होती है आपकी radiation यह तीनों जो methods हैं इनकी definition आपको पता होनी चीए क्योंकि इनकी application based question कई बार exam में आ जाता है तो सबसे पहला आता है हमारा conduction इसका मतलब क्या होता है जो heat transfer करी जाती है वो direct contact में होती है direct contact में जो atoms molecule पास में आए उनमें जब heat transfer होई तो वो example होगी हमारा conduction का अब जो convection है इसमें जब heat transfer होती है तो वो एक fluid के अंदर-अंदर heat transfer होती है और यहाँ पे जो radiation वाला portion है इसमें जो heat transfer होता है वो electromagnetic wave की form में होता है जिसके अंदर particles को involve नहीं किया जाता है यह points आपको याद रखने है यहाँ पे देखे यह convection हो गया in liquid and gases transmission of heat take place by the convection process तो यह क्या है liquid or gases में क्योंकि यह fluid का example है fluid मतलब जो बहने वाली चीज़े होती है जिनके जो particles है वो move करते है यह आपको ध्यान रखना है इसके बाद में next आता है हमारा radiation इसमें भी जो heat है वो transfer होती है one body से another body में और इसके लिए किसी medium की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि यह electromagnetic nature में होते है जैसे आपको conduction और convection में medium की ज़रूरत पड़ेगी उसी तरीके से इसमें radiation में medium की ज़रूरत नहीं पड़ती है now guys मिलते हैं next video में जिसमें मैं आपको simple harmonic motion करवाऊंगी thank you so much